आज लोग इतने लेजी हो चुके हैं अपने कामों में इतने लेजी और इतने आलसी हो चुके हैं कि मिहनत करना नहीं चाहते परमेश्व ने क्या कहा था परमेश्व कहता कि मैं तेरे हाथों के कामों पर बरकत दूँगा फ्री बैष्टने के लिए खुदाने नहीं कहा परमेश्वर ने कहा कि मैं तरह हाथों के कामों पर बरकत दूँगा लेकिन आज कोई मेहनत नहीं करना चाहता तो इसलिए लोगों की जिंदिकियों में बरकते नहीं इसलिए लोग ब्लेस नहीं हो पाते जब ब्लेस नहीं हो पाते तंगी में रहते हैं तो फिर मुख खोल के दूसरों को परमेश्वर का वचन नहीं सुना पाते सबसे पहले अपने आपको परमेश्वर के साथ जोड़ना है जब परमेश्वर के साथ अपने आपको जोड़ोगे तब परमेश्वर सब बातों में उन्नती करेगा अगर आपके सब बातों में उन्नती हुई और फिर आप जब लोगों को परमेश्वर का सुसमाचार बताओगे तो वो आपके सुनेंगे क्योंकि आपको परमेश्वर सच में जीवित परमेश्वर है लेकिन अगर आप सब बातों म प्रमेश्वर के धर्म और राज्यां के खोष कर तब दुन्या के सब वस्तु यह तुझे तिरे पीछे पढ़के मिलेंगी ताकि आप इसका बन सको परमेश्वर के बड़े कामों को परमेश्वर की जीविस आमर्थों को आप दूसरों ही से मिलता है वे उसके साथ दुख नहीं मिलाता सो फाइनेशली ब्लेस होने चाहिए हालेलुया धन यहवा की आशिश ही से मिलता है और उसमें परमेश्वर दुख नहीं मिलाता ऐसा परमेश्वर का वचन कहता है मसी जो है financially blessed होने चाहिए वो इस योग्य होने चाहिए ताकि वो दूसरों को जब बताएं तो वाकिय में उन पर दूसरों पर उस समाचार का असर हो ताकि वो सच में जान सके जानने की कोशिश करें कि इनका परमेश्वर कौन है हालेलुया सो इसलिए हमें आत्मी कृती से उन्नती करने हैं परमेश्वर की खोज में लगना या यूब परमेश्वर की किया सब बातों में उसकी उन्नती हुई वह परवार री करीती से समाजी ने उसके प्रॉसपर किया उसके परिवार को ब्लेस्ट किया किस तरह से परमेश्वा भराय से उन्नती की हालेलुया सो उसी तरह से सबसे पहले परमेश्वर के धर्म और राज्य की खोज करनी उसके बाद परमेश्वर सब बातों में उन्नती देगा जब सब बातों में उन्नती होगी तो हम परमेश्वर के दूसरों को बता पाएंगे और दूसरों पर उसका असर होगा स जब हम परमेश्वर में आगे बढ़ते हैं परमेश्वर को जानते और पहचानते हैं सच में परमेश्वर हमें धन और महिमा देता है और परमेश्वर उसमें सुख दुख नहीं मिलाता क्योंकि हम देखते हैं अज बहुत से लोगों के पास कितना फेम हैं कितना पैसा है लेक वो महिमा को कोई भी छीन नहीं सकता हालेलुया इसलिए परमेश्वर में बने रहना है ताकि जब परमेश्वर दे तो साथ में दुख नहीं होगा साथ में परमेश्वर की प्रेजन्स होगी साथ में आनंद होगा खुदा का साथ में परमेश्वर के उन बड़े कामों को करने का हम में ह्याब होगा साथ में हमारे अंदर वीजन होगा हालेलुया तो परमेश्वर दुख नहीं मिलाता जो धन परमेश्वर देता उसके साथ डिप्राइब